उसके हाथ पर बांग देते और वो उस पर वो दवा इंजेक्ट करते हैं जो अभी अभी सिबास्चे ने इन्वेंट कियें जिससे गायब हो अजीव वापिस अपने अस्तित्तों में आ सकता है और जब वो उसके अंदर वो दवा इंजेक्ट करते हैं तो उस गोलिला को बहु मितर स्वाइब वाली तो निकाला तो हम तुम्हारी जगा किसी और को हया कर देंगे ह dessa कैंटे निकलते हैं तो लिंडा और मैंग ज़ूने की इजाज़त दे दिये और मैं इसे अपनी बॉड़ी परियोग करना चाता हूं और लिंडा और मैट भी उसका इस जूट में साथ देते हैं और इसके बाद सिबैस्टेन अपनी बॉड़ी में गायब होने वाली दवा को इंजेक करवाता है उससे बहुत में होता है और फाइ सिबैस्टेन उनकी आसपास है इसके बाद तीन दीन हो जाते हैं और सिबैस्टेन को वापिस लाने का यानि की विजिबल करने का वक्त आ जाता है और वो उसके अंदर वाली दवा इंजेक करते हैं जिससे इंसान दुबारा दिखना शुरू हो जाएगा और जब वो उसके उसकी मैट से बहस भी होती है वो मैट में बहुत चिलाता है वो बोलता है कि पिछले दस दिनों में तुमने मुझे जितनी सुया चुपाई है जितना वाश्री में जला है उसको मैं ही जानता हूँ दरसल अब सिबैस्टेन की दिमागी हालत में कुछ अलग होती जा रही है वो पिछले 10 दिनों से गायव है और परिशान हो चुका है और वो यहां से निकलना चाता है और एक दिन सिबैस्टेन बहुत उप जाता है और वो लैब से निकल कर अपने घर जाता है और जब गर जाता है तो वो देखता है कि उसकी परोस में की लड़की जो नहाने के इसी बीच लिंडा सिबैस्टेन के घर जाती है और वो देखती है कि उसका मास्क उत्रा हुआ है और इस बास से लिंडा बहुत रजाती है इसके बाद वो वापस लैब में आती है और वो सब डिसकस करते हैं कि सिबैस्टेन किसी के लिए भी खत्रा हो सकता है क्योंकि वो बिन वो सिबेस्टिन की इमेज को उसकी एनरजी को देख सकते थी अब सिबेस्टिन जानता है कि कैमरे से उस पर नज़र रखी जा रही है और वो इस लैब से बाहर ने निकल सकता इसलिए कैमरे के साथ छिरशार चलता है और उसमें एक रिकॉर्डिंग चला देता है लिन्डा भार देखती लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता उसे शक होता है कि शायद इस सिबेस्टिन था और जब वो लैब में फून करती है तो लैब में जो आदमी बैठा होता है जानवरों को खाना खिलाने के लिए तो वो देखती है कि हुहाँ पर कुटा मरा हुआ होता है भार दो धर हिए नगर जाता है और उन्हें सब कुछ बता देते हैं ये सुनने के बाद डॉक्टर क्रेमर को बहुत गुसाता बहुत निराश होते हैं और वो मैट को और लिंडा को इस प्रोजेक्ट से निकाल देते हैं और उनके जाने के बाद, डॉक्टर क्रेमर ये बात अपने बाकी साथियों को भी बताना चाते हैं, और फोन करते हैं, लेकिन उनका फोन डेड होता है, दरसल सिबेस्टियन वहाँ पर पहुँच चुका होता है, और वो डॉक्टर क्रेमर को सुविंग पुल में डुबा कर मा इसके बाद लिंडा ये डिसाइड करते हैं कि वो इस प्रोजेक्ट के बारे में सब को पता देगी क्योंकि अभी तक जितनी भी लोग इस लैप के अंदर है वो ही जानते हैं कि सिबैस्टियन इन्विसिबल है इसके रावा कोई भी नहीं जानता और जब वो फोन करती है तो वोन किसी भी आ हालत में पकड़ना होगा क्योंकि सिबैस्टियन इस से लैब में और जब वो सबसे निकलते हैं तो जैनिस का पीछे को छूट जाता है एकर लेकिन सिबैस्टियन को जखमी कर देता मैट उसके फायर भी करता है लेकिन उसको नहीं लगता क्योंकि वहा पर प्रवा होती है जिसकी वज़े से उसकी काफी सारी परचाईां दिख रही होती है। चाला जाता है गोशिती है दरवाजह खुलने की कोशिच करते है और वो काम्याब हो जाती है दर्वाजा खुलने के बाद वो मैट को उस फ्रीजर रूम से बहाँ निकालती है और उसके सामने आग जला देती है क्योंकि उसकी बोड़ी बहुत जाद ठंडी हो चुकी होती है और अब वो उस तरफ जाती है जहां पर सिबेस्टियन है सिबेस्टियन लिफ्ट से बाहर जा रहा होता है और दर्वाजा बंध होने ही वना होता है कि सामने लिंडा जाती है उसके हाथ में एक सिलेंडर होता है वो उसमें आग लगाती हो मैट आ जाता है उसके हाथ में लोहे का एक बहुत बढ़ा रौर होता है और वो उससे से वही पर गिर जाता है इसके बाद मैट लिंड़ा का उठाथा है और वो वहासे जाने लगते लेकिन अभी भी सिबैस्टैन 유्च जिंदा है और वो उसी रॉड को उठाता है जिससे उसे मैट में मारा होता है और वो मैट को मारने के लिए जाता है लेकिन मैट को पता चल जाता है मैट उसे धक्का देता है और जो उसके आत में रॉड होता है क्योंकि Sebastian ने उनकी हर जगा से entry और exit deactivate कर दी होती है इसलिए lift के साथ जो emergency exit होता है यानि कि lift जहां से उपर और नीचे आती है वही पर shaft लगी होती है जिसके सारे हो उपर चड़ना शुरू करते है और जब वो उपर चारे होते हैं तभी bomb भड़ जाता है और वो धीरे धीरे उपर चड़ना शुरू करते है तभी Linda का नीचे से Sebastian पैर पकड़ लेता है वो अभी भी जिन्दा होता है मैट उसे बचाने के लिए नीचे आने की कोशिश करता है लेकिन इससे पहले कि वो उंतर पहुंचता Sebastian लिन्दा को पकड़ कर नीचे लिफ्ट में कुच जाता है और वो महाँ पर उसे बोलता है कि मुझे किस करो लिन्दा उसे किस करती है और वो उस cable को पकड़ लीती जो lift के साथ लगी होती है जिसके सारे lift ऊपर और नीचे आती है और वो पैस एक बटन दबाती है जिससे केबल लिफ्ट से अलग हो जाती है और सिबेस्टेन उसी लिफ्ट के साथ नीचे जाकर गिरता है और नीचे पूरी आग जल रही होती है जिसमें सिबेस्टेन जलकर मर जाता है और लिन्डा धीरे धीरे उपर आ जाती है और उपर मैट होता है वो दोनों गले मिलते हैं और इसी के साथ ये फिल्म ख़़ए